नमस्कार, फाइटर समाचार में आपका स्वागत है। पेश है आज अठारह सितंबर शुक्रवार सुबह सवा छह बजे राजस्थान की खास खबरें। बड़ी खबरों से अपडेट रहने के लिए सब्सक्राइब करें fighter news को और प्रेस करें बेल आइकन को। अजमेर जिले के पुष्कर के गांव तिलोरा में पति की मौत का पत्नी गम सहन नहीं कर सकी। जानकारी के अनुसार पति की मौत के दो घंटे बाद पत्नी ने भी दम तोड़ दिया। तिलोरा ग्राम निवासी वृद्ध पुखराज लुणावत की मौत हो गई थी। जब मौत की खबर पत्नी कंचन देवी को लगी तो उसने भी दम तोड़ दिया। इससे तिलोरा ग्राम में शोक की लहर दौड़ गई। हनुमानगढ़ जिले में कोरोना रोगियों का आंकड़ा लगातार बढ़ रहा है। जिले में गुरुवार शाम आई रिपोर्ट में एक बार फिर से कोरोना विस्फोट हुआ है। P M O doctor M P Sharma ने बताया कि जिले में तिरपन नए कोरोना रोगी मिले हैं। इसी के साथ ही जिले में कुल पॉजिटिव की संख्या आठ सौ दो हो गई है। अब तक सात कोरोना संक्रमित मरीजों की मौत हो चुकी है। covid नाइन्टीन के कारण आयकर संकलन में कमी आई है। जानकारी के अनुसार इस वर्ष राजस्थान से वसूली लक्ष्य बाईस हजार एक सौ तीस करोड़ रुपए है, लेकिन इस वर्ष अब तक तीन हजार सत्तर करोड़ रुपए का नेट संकलन हुआ है। बीते वित्त वर्ष में समान अवधि में चार हजार दो सौ बानवे करोड़ रुपए का नेट राजस्व था। इस वर्ष अब तक कुल चार हजार आठ सौ सैंतीस करोड़ रुपए राजस्व मिला है। इसमें से एक हजार सात सौ सतासठ करोड़ रुपए के रिफंड जारी हुए हैं। इस वर्ष आयकर रिटर्न भरने में भी कमी आई है। तय लक्ष्य के मुकाबले महज चालीस फीसदी I T R भरी गई है। कोरोना पॉजिटिव स्टूडेंट्स के लिए राहत की खबर है। जानकारी के अनुसार आरयू अंतिम वर्ष की परीक्षाएं आज से शुरू होंगी। जो स्टूडेंट कोविड पॉजिटिव होगा उसकी बाद में विशेष परीक्षा होगी। इसके लिए स्टूडेंट को नेगेटिव रिपोर्ट पेश करनी होगी। यह रिपोर्ट दस नवंबर तक देनी होगी। जालोर जिले के रानीवाड़ा थाना क्षेत्र में रचारा गांव में दंपति के कुएं में गिरने की जानकारी सामने आई है। सूचना मिलने पर जसनपुरा प्रशासन और पुलिस मौके पर पहुंची। पुलिस ने बताया कि महिला को सकुशल कुएं से बाहर निकाल लिया गया है, जबकि महिला के पति की तलाश जारी है। कुएं में पचास फीट से अधिक पानी होने से समस्या आ रही है। समाचार लिखे जाने तक प्रशासन कैमरे से पानी में व्यक्ति की तलाश कर रहा था। जोधपुर में मां की ममता को भी लाज नहीं आई। जानकारी के अनुसार एक मां ने चार दिन की मासूम बिटिया को उमेद अस्पताल में अकेले पलंग पर छोड़कर चली गई। बाल कल्याण समिति को इसकी सूचना मिलने पर अध्यक्ष धनपत गुज्जर ने आदेश दिए कि तुरंत प्रभाव से मासूम को शिशु गृह में भर्ती किया जाए। इस पर मासूम को मंडोर स्थित शिशु गृह में भर्ती करवाया गया है। मासूम पूरी तरह से स्वस्थ बताई जा रही है। वहीं जन्म देने वाली मां का भी पता लगाया जा रहा है।
राजधानी जयपुर बगरू थाना प्रभारी बृजभूषण अग्रवाल को बड़ी सफलता मिली है। पुलिस ने मिलावटी पेट्रोलियम उत्पाद करने वाली फैक्ट्री का पर्दाफाश करते हुए फैक्ट्री मालिक लक्ष्मी नारायण साहू को गिरफ्तार किया है। पुलिस ने फैक्ट्री में भारी मात्रा में मिलावटी डीजल, ग्रीस, ऑयल सहित केमिकल बरामद किया है। बुधवार को पुलिस ने तीन युवकों को आठ सौ लीटर मिलावटी डीजल सहित गिरफ्तार किया था। पुलिस ने बताया कि पकड़े गए आरोपियों से ही इस फैक्ट्री का खुलासा हुआ है। थानाधिकारी बृजभूषण फैक्ट्री पर ग्राहक बनकर पहुंचे और कार्रवाई को अंजाम दिया। सीकर जिले के नीमका थाना में गुरुवार को बदमाशों ने फाइनेंस कंपनी के ऑफिस में घुसकर ग्यारह लाख रुपए लूट लिए। तीन बदमाशों ने वारदात को अंजाम दिया। मौके पर पहुंची पुलिस ने नाकाबंदी करके आरोपियों की तलाश कर रही है। जानकारी के मुताबिक तीन बदमाश बाइक पर सवार होकर भारत फाइनेंस कंपनी के ऑफिस पहुंचे। बदमाशों ने फाइनेंस कंपनी के कर्मचारियों पर महिलाओं से बदसलूकी का आरोप लगाया। कर्मचारियों को धमकाते हुए बदमाश ने तमचे के बल पर सभी कर्मचारियों को एक कमरे में बंद कर दिया। इस दौरान कैशियर से सेल्फ की चाबी भी ले ली। इसके बाद फाइनेंस कंपनी में रखा हुआ रुपयों से भरा बैग लेकर फरार हो गए। जोधपुर हाईकोर्ट से प्रेमी युगल को राहत मिली है। जस्टिस मनोज कुमार गर्ग की अदालत प्रेमी युगल को पुलिस सुरक्षा प्रदान करने और अपहरण की रिपोर्ट पर गिरफ्तार नहीं करने के आदेश पुलिस को दे दिए हैं। जानकारी के अनुसार नागौर के अभिषेक पंवार ने याचिका लगाई थी, जिसमें बताया गया था कि दोनों बालिग होने के बावजूद पुलिस मुकदमे में गिरफ्तार करने का आमादा है। प्रेमी युगल ने कोर्ट में लिव इन रिलेशनशिप के दस्तावेज प्रस्तुत किए। इस पर कोर्ट ने प्रेमी युगल को पुलिस सुरक्षा प्रदान करने के साथ ही गिरफ्तारी पर रोक लगाते हुए नोटिस जारी किए हैं। अब दो सप्ताह बाद मामले में फिर से सुनवाई होगी। जे ई ई एडवांस परीक्षा दो हज़ार बीस के लिए आज शाम पाँच बजे तक आवेदन जमा होंगे। इसके लिए इक्कीस सितंबर को प्रवेश पत्र जारी किए जाएंगे। आई I T Delhi द्वारा सत्ताईस सितंबर को देश के दो सौ बारह शहरों में परीक्षा आयोजित करवाई जाएगी, जिसका परिणाम पाँच अक्टूबर को जारी किया जाएगा। प्रतापगढ़ जिले के सुहागपुरा थाना अधिकारी हिम्मत बुनकर ने लूट की योजना बनाते आधा दर्जन बदमाशों को पुलिस ने गिरफ्तार किया है। पुलिस ने बताया कि बदमाश बीस किलो सोना लूटने की योजना बना रहे थे। बदमाशों पर लूट, डकैती, चोरी, तस्करी और दुष्कर्म के कई मामले दर्ज हैं। पुलिस ने बताया कि बदमाशों के कब्जे से एक स्विफ्ट कार और बाइक भी जब्त की गई है। यह सभी नेशनल हाईवे एक सौ तेरह पर छायन पुलिया के नीचे लूट की योजना बना रहे थे। पुलिस इनसे पूछताछ कर रही है। रेलवे सुरक्षा बल अपराध शाखा ने अवैध रूप से ई टिकट बनाने वालों पर कार्रवाई की। जानकारी के अनुसार कल्याणपुरा सांगानेर स्थित बैंकिंग सुविधा centre, Sitapura banking service centre से अपनी आठ निजी यूजर I D से ई टिकट बनवाकर ग्राहकों को दो गुना मूल्य लेकर टिकट बेच रहे थे। इस पर रेलवे सुरक्षा बल अपराध शाखा ने दलाल सुभाष चंद्र व रोहित गर्ग को गिरफ्तार किया है। इनके कब्जे से चौरासी हजार तीन सौ छह रुपये मूल्य की इक्यावन अवैध टिकटें पाई गई। आरोपी रोहित गर्ग ने बताया कि तीन वर्षों से अवैध रूप से टिकट बनाकर यह दलाली कर रहे थे।
ताज़ा तरीन खबरों के लिए fighter news को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि नई न्यूज़ अपडेट होते ही आपके फ़ोन की घंटी बज जाए।
Once again.